Of civics of class six and the chapter is understanding diversity. इस चैप्टर में हम जानेंगे कि Diversity क्या होती है, Diversity की परिभाषा क्या है, Diversity किस तरह से हमारी लाइफ को रिच करती है, किस तरह से वैरायटीज़ को ऐड करती है। भारत में डाइवर्सिटीज़ के एग्जाम्पल हम जानेंगे। दो स्टेट्स यहाँ पर दिए गए हैं, उनकी केस स्टडी को भी स्टडी करेंगे इस चैप्टर में। तो स्टार्ट करते हैं इस चैप्टर को। स्टार्टिंग में इस चैप्टर में आपको ये इस तरह की ड्राइंग्स बनी हुई मिल जाएगी और इन्हीं के रेफरेंस में इस चैप्टर को स्टार्ट किया गया है, जो कि इस प्रकार है। Three children around your age have drawn the figures above. ये जो अभी आपको पिक्चर्स दिखाए हैं वो आपकी ही लगभग एज की उम्र के बच्चों ने बनाए हैं। Use the empty box to draw your human figure. यहाँ पर जो एम्प्टी बॉक्स दिया गया है ये, इसमें आपको खुद एक पिक्चर ड्रॉ करना है, ह्यूमन फिगर ड्रॉ करना है। Is your drawing similar to any of the others? क्या आपने जो ड्रॉ किया है वो बाकी बच्चों के ड्राइंग से मैच करता है? The chances are that you drawing, your drawing is quite different from the other three, which you can see are quite different from each other. इसके बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि आपने जो ड्राइंग करी है वो बाकी बच्चों की ड्राइंग से बिल्कुल डिफरेंट है। This is because each one of us has a unique drawing style. ऐसा इसलिए होता है कि हम सभी अलग होते हैं, एक दूसरे से बिल्कुल डिफरेंट होते हैं। कुछ कुछ सिमिलैरिटीज़ होती हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द केसेस में क्या होता है कि हम दूसरों से अलग होते हैं, तो हमारी जो ड्राइंग है वो बाकी बच्चों से अलग ही होगी। We not only don't look exactly each other but also differ in terms of the language we speak, our cultural backgrounds, the religious rituals we observe and of course the way we draw. हम सिर्फ एक दूसरे से अलग दिखते ही नहीं, हमारे जो कल्चरल बैकग्राउंड है, जो हमारा रिलीजियस कल्चर है, जो हमारे रिलीजियस रिचुअल्स हैं, हमारी भाषा है, जिस तरह से हम बोलते हैं, हमारा पहनावा है, हमारा खान पान है, सब एक दूसरे से अलग होता है। जैसे कि हमारी ड्राइंग भी जो अभी आपने ड्रॉ करी होगी या आप ड्रॉ करके देख सकते हैं, तो जैसे ड्राइंग हमारी डिफरेंट है बाकी बच्चों से, वैसे ही हम हर एक एस्पेक्ट में दूसरों से अलग होते हैं। Fill out the following information about yourself. यहाँ पर कुछ इन्फॉर्मेशन दी गई है जिसको आपको फिल करना है। When I go out I like wearing, at home I speak in, my favourite sport is, I like reading books about. Now ask your teacher to help you check how many of you of you have similar answers. अभी जो आपने क्वेश्चंस के आंसर दिए होंगे आप उनको राइट कर लीजिए उनका आंसर। तो जो आपके टीचर होंगे वो अगर मैच कराएँगे तो बहुत सारे बच्चे ऐसे होंगे जिनके कुछ एक आंसर मैच करते होंगे, बाकी मोस्ट केसेस में क्या होगा कि उनके आंसर्स जो होंगे वो डिफरेंट होंगे। Is there anyone whose list matches your exactly? क्या क्लास में कोई ऐसा भी बच्चा होगा जिसकी जिसके जो आंसर्स है वो आपके आंसर से एकदम सेम मैच करते होंगे? प्रोबेबली not, ऐसा मुश्किल है, नहीं होगा। But many of you have many similar answers, लेकिन बहुत सारे बच्चों के कुछ ना कुछ आंसर्स मिलते होंगे। How many like reading the same kind of books, कितने बच्चे ऐसे होंगे जिनको आपके जैसे ही बुक्स पढ़ना पसंद होगा। How many different languages are spoken by the students in your class, और आपकी बच क्लास में जो बच्चे होंगे वो कौन-कौन सी भाषाओं का इस्तेमाल करते होंगे बात करने के लिए। By now you must have recognized the many ways in which you are quite like some of your classmates and other ways in which you are different from them. तो यहाँ पर कंक्लूजन निकल के ये आता है कि बहुत सारे केसेस में क्या होता है कि हमारी आदतें दूसरों से मिलती हुई होती हैं और बहुत सारे केसेस में ये होता है कि हम जिनको जानते हैं उन लोगों से बिल्कुल डिफरेंट भी होते हैं। अभी हमने जो सीखा कि सिमिलैरिटीज होती है हम लोगों में और डिफरेंसेस भी होते हैं, तो इस चीज को यहाँ पर एक स्टोरी के मीडियम से समझाया गया है जो कि समीर एक और समीर दो की स्टोरी है। इसमें इसका टाइटल है मेकिंग फ्रेंड्स, दोस्त बनाना। Do you think it would be easy for you to make friends with someone who was very different from you? Read the following story and think about this. क्या आपके लिए किसी ऐसे इंसान से दोस्ती करना आसान रहा होगा जो, जो कि आपसे बिल्कुल अलग हो? तो इस रेफरेंस में यहाँ पर एक स्टोरी दिया गया है जिसको आपको पढ़ना है। I had meant it as a joke, a joke made up for a small ragged boy who sold newspapers at a Janpath crossing at the busy intersection. मतलब मैंने इस दोस्ती करने को एक मजाक के तौर पर लिया और ये मजाक था एक लड़के के साथ जो कि फटे पुराने कपड़े पहने हुए जनपथ क्रॉसिंग पे, जो कि बहुत ज़्यादा बिजी चौराहा था, वहां पर एक लड़का जो कि न्यूज़पेपर सेल करता था उसके साथ किया। Every time I cycled past he would run after me holding out the English newspaper and screaming out the evening headlines in the mixture of Hindi and English words. तो यहाँ पर एक बच्चे की स्टोरी बताई गई है, या कि इसमें जो स्टोरी में नैरेटर है वो बताता है कि मैं जब भी वहां से साइकिल से गुजरता था तो एक लड़का अपने हाथ में न्यूज़पेपर लिए, इंग्लिश का न्यूज़पेपर लिए मेरी साइकिल के पीछे दौड़ता हुआ उसकी न्यूज़पेपर की हेडलाइंस को इंग्लिश और हिंदी भाषा में मिक्स करके चिल्लाता हुआ मेरी साइकिल के पीछे दौड़ता है। This time I stopped by the pavement and asked for the Hindi paper. एक बार मैं रुक गया और मैंने उस लड़के से हिंदी न्यूज़पेपर मांगा। His mouth fell open. उसका मुंह खुला का खुला रह गया। You mean you know Hindi? He asked. इसका मतलब है कि आपको हिंदी आती है। Of course I said as I paid for the paper. मैंने हाँ बोला, हाँ मुझे बिल्कुल हिंदी आती है, और मैंने ऐसा बोलते हुए मैंने उसको पे कर दिया। Why, what do you, what did you think? क्यों, तुमने क्या सोचा? He paused.
He paused, but you look so so Angrez, he said. You mean you can even read Hindi? वो रुका। जब मैंने बोला कि क्यों, तुमने क्या सोचा, तो वो रुका इतना सुनकर। तो फिर वो लड़का बोलता है कि नहीं, मुझे लगा कि आप तो अंग्रेज जैसे दिखते हैं, क्या, क्या तुम सच में हिंदी पढ़ सकते हो? Of course I can, I said this time a little impatiently. इस बार मैंने थोड़ा सा इम्पेशेंट होकर बोला कि हाँ, मैं बिल्कुल पढ़ सकता हूँ। I can speak, read and write Hindi. Hindi is one of the subjects I study in school. मैं हिंदी बोल सकता हूँ, मैं पढ़ सकता हूँ और हिंदी लिख भी सकता हूँ। स्कूल में मैं हिंदी एक विषय के तौर पर पढ़ता हूँ। सब्जेक्ट्स, ही आस्क्ड। उसने पूछा सब्जेक्ट क्या होता है? How could I explain what a subject was to someone who had never been to school? अब एक ऐसा लड़का जो कि कभी स्कूल गया ही नहीं, उसको मैं किस भाषा में किस तरह से समझाता कि सब्जेक्ट क्या होता है। Well, it is something, I began, but the lights changed and the honking behind me grew a hundredfold and I let myself be pushed along with the rest of the traffic. मैं उसे बताने वाला था कि ये कुछ होता है जिसको हम स्टडी करते हैं। मैं ऐसा बताता तब तक मेरे जो लाइट थी वो चेंज हो गई, मेरे पीछे बहुत ज़्यादा हॉन्किंग होने लगी, हॉन्किंग काफ़ी ज़्यादा बढ़ गई और जिसकी वजह से मुझे वहाँ से निकलना पड़ा। The next day he was there again, similar at me, smiling at me and holding out a Hindi paper. अगले दिन फिर मुझे वो वहीं पर मिला, मुझे देखकर वो मुस्कुरा रहा था और इस बार वो हिंदी न्यूज़पेपर पकड़े हुए था। भैया, he said, आपका अखबार। उसने बोला भैया आपका अखबार लीजिए। अब बताइए ये सब्जेक्ट क्या चीज है। उसने फिर से क्वेश्चन किया कि सब्जेक्ट क्या होता है। The English word sounded strange on his tongue. वो इंग्लिश वर्ड सब्जेक्ट उसके मुंह से थोड़ा सा अजीब लग रहा था। It sounded like its other meaning in English to be ruled by someone else. ये सब्जेक्ट वर्ड उसके मुंह से ऐसा लग रहा था जैसे कि सब्जेक्ट अपना दूसरा मीनिंग बता रहा हो, जिसमें सब्जेक्ट का मतलब प्रजा होता है। ओह, it's just something to study. Subject मतलब जिसको हम पढ़ते हैं। I said, मैंने बताया। And then because the red light had come on, I asked him, have you ever been to school? और उस समय ट्रैफिक पे रेड लाइट हो चुकी थी, तो मैंने उससे पूछा कि क्या तुम कभी स्कूल गए हो? नेवर, ही आंसर्ड। उसने बोला कि कभी नहीं। And he added proudly, I began working when I was so high. और उसने गर्व से बताया कि जब मैं इतना बड़ा था मैं तब से काम कर रहा हूँ। He measured himself against my cycle seat. उसने अपने आप को मेरी साइकिल की गद्दी से नाप कर बताया। First my mother used to come with me, but I can do it all alone. पहले तो मेरी माँ भी मेरे साथ आती थी, लेकिन अब मैं सारा काम खुद कर लेता हूँ अकेले।
Where is your mother now? I asked, but then the lights changed and I was off. मैंने पूछा कि तुम्हारी मदर अब कहाँ है, लेकिन जब मैंने ये क्वेश्चन किया तो लाइट्स चेंज हो गई और मुझे वहां से निकलना पड़ा। I heard him yell from somewhere behind me, she is in Meerut with the rest was drowned out. जब मैं वहां से साइकिल लेकर निकल गया तो मेरे पीछे चिल्लाते हुए आ रहा था कि मेरी माँ मेरठ में उसके साथ है। अब वो बाकी का जो सेंटेंस था वो हॉन्किंग की वजह से, ट्रैफिक की वजह से सुनाई नहीं दिया। My name is Sameer, he said the next day. उसने बोला कि मेरा नाम समीर है, उसने अगले दिन बताया। And very shyly he asked what's yours, और वो बहुत शर्माते हुए पूछा कि आपका क्या नाम है। It was incredible, my bicycle wobbled. My name is Sameer too, I said. मुझे बहुत ज़्यादा आश्चर्य हुआ और मैंने अपनी साइकिल थोड़ा सा संभाला और मैंने बोला कि मेरा भी नाम समीर है। What? His eyes lit up. क्या? उसकी आंखें खुशी से चमक उठी। Yes, I grinned at him. हाँ, मुझे बोलते हुए थोड़ा सा खुशी हुई। It's another name for Hanuman father, you know. तुम्हें पता है कि जो हनुमान जी हैं उनका, उनके पिता का नाम भी समीर ही है। So now you are Sameer एक एंड I am Sameer दो। तो फिर उस लड़के ने कहा कि ठीक है, अब से आप समीर एक और मैं समीर दो। He said triumphantly, triumphantly. Something like that, I answered and then I held out my hand. हाथ मिलाओ समीर दो। His hand wrestled in mine like a little bird. I could still feel its warmth as I cycled away. फिर मैंने बोला कि ठीक है, चलो हाथ मिलाते हैं। उसने कहा कि आ, मैंने बोला समीर दो हाथ मिलाओ, और उसने हाथ मिलाया और मेरे हाथ में उसका हाथ ऐसा फील हो रहा था जैसे कि एक छोटी सी चिड़िया का हाथ हो। I could still feel its warmth as I cycled away. और मैं साइकिल चला के दूर जा चुका था, लेकिन फिर भी मुझे उसके हाथ की गर्माहट महसूस हो रही थी। The next day he did not have his usual smile for me. अगले दिन जब मैं मिला तो उसके चेहरे पर हर रोज के जैसे मुस्कुराहट नहीं थी। There is trouble in Meerut, he said. उसने बोला कि मेरठ में थोड़ी दिक्कत हो गई है। Many people are being killed there in riots. वहां पर दंगों में कई सारे लोग मारे जा चुके हैं। I looked at the headlines. मैंने हेडलाइन देखा। कम्युनल राइट्स it blazed. उसमें लिखा था सांप्रदायिक दंगे। But Sameer, I began. I am a Muslim Sameer, he said in answer. मैंने बोला कि लेकिन समीर, तो उसने मुझे टोकते हुए बोला कि मैं मुस्लिम समीर हूँ। And all my people are in Meerut. और मेरे सभी लोग मेरठ में हैं। His eyes filled with tears and when I touched his shoulder he would not look up. और ऐसा बोलते हुए उसकी आंखें भर आई और जब मैंने उसके कंधे पर हाथ रखा तो उसने मेरी तरफ सर उठाकर नहीं देखा।
He was not at the crossing the day after, neither the day after nor ever again. फिर अगले दिन वो मुझे क्रॉसिंग पर नहीं मिला, उसके बाद भी वो मुझे उस क्रॉसिंग पर नहीं मिला और उसके बाद कभी भी वो मुझे वहां पर नहीं दिखा। And no newspaper, no, and no newspaper in English or Hindi can tell me where my Sameer Do has gone. और कोई भी न्यूज़पेपर, चाहे वो हिंदी का हो या इंग्लिश का हो, ये मुझे नहीं बता सकता था कि मेरा समीर दो कहाँ गया। अब इस स्टोरी को हमने पढ़ लिया, अब इसके बारे में यहाँ पर नीचे बताया गया है। While Sameer एक is more familiar with English, Sameer दो स्पीक्स हिंदी। जबकि समीर एक जो है कि वो अच्छे से इंग्लिश में बात कर पाता था, वहीं पर समीर दो को सिर्फ हिंदी ही आती थी। Although they both are more at home in different languages, they still communicated with each other. हालांकि दोनों की जो भाषा थी वो अलग थी, एक को इंग्लिश आती थी, एक को हिंदी आती थी, फिर भी दोनों ने बात करने की कोशिश की। They still made the effort to do so because this was what was important to them. फिर भी उन्होंने बात करने की कोशिश इसलिए की क्योंकि उनके लिए बात करना ज़्यादा इम्पोर्टेंट था। समीर एक एंड समीर दो also come from, come from different religious and cultural backgrounds. Sameer एक और समीर दो दोनों ही अलग अलग रिलीजियस और कल्चरल बैकग्राउंड से आते थे। एक हिंदू था और एक मुसलमान था। While Sameer एक is a Hindu, Sameer दो is a Muslim. Different religious and cultural background such as these are an aspect of diversity. देखिए यहाँ पर बताया गया है कि दोनों का कल्चरल बैकग्राउंड अलग था, रिलीजियस बैकग्राउंड अलग था, उनकी लैंग्वेज अलग थी, एक पढ़ा लिखा था, एक पढ़ा लिखा नहीं था, एक के पास सारी सुविधाएं थी, एक के पास सुविधाएं नहीं थी, उसको खुद काम करने के अपनी अर्निंग करना पड़ रहा था। अब आगे देखते हैं इस स्टोरी में आगे क्या बताया गया है। In addition to, uh, addition to their diverse religious and cultural backgrounds, there are other ways in which Sameer एक and दो, Sameer दो are different from each other. यहाँ पर, अ, वो धार्मिक तौर पर अलग थे, उनका सांस्कृतिक जो बैकग्राउंड था वो भी अलग था। इनके अलावा और भी डाइवर्सिटीज थी उनमें। फॉर एग्जाम्पल, वाइल समीर एक गोज टू स्कूल, समीर दो सेल्स न्यूज़पेपर्स। समीर एक जो कि स्कूल जाता था और समीर दो क्या करता था, वो स्कूल तो जाता ही नहीं था, वो कभी पढ़ा लिखा भी नहीं, और वो न्यूज़पेपर सेल करके अपना और अपनी फैमिली के खाने का इंतजाम करता था। समीर दो did not have the opportunity to attend school. Sameer दो के पास स्कूल जाने का कभी कोई मौका नहीं मिला। Perhaps you have notice that there are several people in the area where you live who are poor and who don't have enough to eat or wear and sometimes not even a place to live. आपने अक्सर कभी अपने आस पड़ोस में देखा होगा कि बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जिनके पास खाने के लिए नहीं होगा, पहनने के लिए नहीं होगा, और कभी-कभी केसेस ऐसे भी होते हैं कि उनके पास रहने के लिए जगह भी नहीं होती। तो ऐसे लोग आपको फुटपाथ के किनारे देखने को मिल जाते होंगे। This difference is not the same as the one we have seen earlier. ये जो डिफरेंसेस हैं कि किसी को खाने को नहीं है, किसी को पहनने को नहीं है, किसी के पास रहने की जगह भी नहीं है, ये भी डिफरेंसेस में आते हैं।
Here we are talking not of differences but of inequality. यहाँ पर हम सिर्फ डिफरेंस की बात नहीं कर रहे, यहाँ पर इनइक्वालिटी, असमानता की बात करते हैं। Inequality comes about when a person does not have the resources and opportunities that are available to other persons. Inequality तब आती है जब किसी एक पर्सन के पास अपॉर्चुनिटी है और किसी दूसरे पर्सन के पास अपॉर्चुनिटी या रिसोर्सेज उसी काम को करने के लिए नहीं होते हैं, तब इनइक्वालिटी क्रिएट होती है। जैसे अमीरी या गरीबी, ये डिफरेंसेस नहीं है, ये इनइक्वालिटी है। The caste system is another example of inequality. Inequality का सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट जो एग्जाम्पल है वो है caste system. According to this, society was divided into different groups depending upon the work that people did and they were supposed to remain in those groups. और कास्ट सिस्टम के अकॉर्डिंग में क्या होता है कि जो सोसाइटी है वो अलग-अलग ग्रुप्स में डिवाइडेड है और वो जो ग्रुप का डिवीजन है वो उनके वर्क के बेसिस पे है। और अगर किसी भी पर्सन का बर्थ किसी पर्टिकुलर ग्रुप में होता है, किसी पर्टिकुलर कास्ट में होता है, तो उस पर्सन में चाहे जितनी ही एबिलिटीज हो, उसमें चाहे जितनी ही योग्यता हो, लेकिन उस पर्सन को उस सोसाइटी से, उस कास्ट से रिलेटेड ही काम करना पड़ता है। So if you are if your parents were potters, you could only become a potter, nothing else. अगर किसी के फादर पॉटर है तो उनका जो बच्चा है वो भी सिर्फ पॉटर ही बन सकता है, उसमें चाहे जितनी क्वालिटीज हो कुछ और अच्छा करने की, अच्छा बनने की, लेकिन कास्ट सिस्टम के चलते वो कुछ और नहीं कर सकता। This system was considered in irreversible. ये सिस्टम जो ऐसा था कि इरिवर्सिबल था, चेंज नहीं हो सकता था। And because you were not supposed to change, change your profession, it was not considered necessary for you to know anything more than what you needed in your profession. तो इसलिए कि आप जिस कास्ट में है आपको उसी कास्ट से रिलेटेड काम करना है, तो आप कोई दूसरी चीज सीख भी नहीं सकते कि आपको उस दूसरी चीज का, दूसरे नॉलेज की क्या जरूरत जब आपको वो काम करना ही नहीं है। This created a situation of inequality. You will read more about this and other inequalities in the following chapters. तो मतलब कि अगर आप किसी पर्टिकुलर कास्ट से बिलोंग करते हैं, आप कुछ दूसरा सीखना चाहते हैं, तो उस समय ये बोला जाता था कि जब आप कोई दूसरा काम कर नहीं सकते तो आप दूसरी चीज सीखकर करेंगे भी क्या। तो इस तरह से सोसाइटी में इनइक्वालिटी क्रिएट हुई, क्योंकि जो लोग काबिल थे, जिनमें कुछ अच्छा करने की एबिलिटी थी, वो लोग भी कुछ दूसरा कास्ट सिस्टम के चलते कुछ और नहीं कर पा रहे थे। तो बाकी इनइक्वालिटीज में और क्या-क्या इनइक्वालिटीज हैं वो आप आगे के चैप्टर्स में पढ़ेंगे। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो प्लीज वीडियो को लाइक करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। Thank you.